नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे educational YouTube channel career institute RAMPUR BUZURG में। आज हम लोग जानेंगे उत्तर प्रदेश राज्य स्तरीय बीएड द्विवर्षीय संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 के बारे में। इसका फॉर्म कब आएगा, कब से ऑनलाइन होगा, इसका लास्ट डेट कब होगा, एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ होंगे, एग्ज़ाम ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा, ये सारी प्रक्रिया हम लोग इस वीडियो में समझेंगे, जानेंगे। वे छात्र जो थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं, जैसे BA third year, BSc third year, BCom third year, तथा वे छात्र जो इंजीनियरिंग कर चुके हैं या अभी इंजीनियरिंग कर रहे हैं, जैसे कि अपेयरिंग छात्र हैं, क्या उनके लिए भी ये मौका मिलेगा ENTRENCE फॉर्म भरने के लिए, बीएड करने के लिए? तो हाँ, बिल्कुल अवश्य फॉर्म भरने के लिए मौका मिलेगा और आप भी एग्ज़ाम में ENTRENCE फॉर्म भर करके एग्ज़ाम में अपीयर हो सकते हैं। ध्यान दीजिए सभी मित्र, सभी भाई बहन, उत्तर प्रदेश राज्य स्तरीय बीएड द्विवर्षीय संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 एक बार पुनः आयोजित होने वाली है, जो कि बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी उत्तर प्रदेश द्वारा आयोजित की जाएगी। उत्तर प्रदेश शासन के अनुमति पत्र संख्या उन्नीस सत्तर सात दो हज़ार चौबीस बीएड नौ दो हज़ार चौदह टीसी दिनांक इकतीस जनवरी 2024 के अनुपालन में उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय एवं उनसे संबद्ध सहयुक्त तथा घटक महाविद्यालयों में शैक्षणिक सत्र 2024 से 26 के बीएड पाठ्यक्रम द्विवर्षीय में प्रवेश हेतु राज्य स्तरीय संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा 2024 बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी द्वारा आयोजित की जा रही है। प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित है। ऑनलाइन आवेदन एवं उससे संबंधित दिशा निर्देश बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी की website W W W dot B U J H A N S I dot A C dot in पर दिनांक 10 फरवरी 2024 से 10 मार्च 2024 तक उपलब्ध होंगे। वेबसाइट है B U Jhansi dot A C dot in पर 10 फरवरी 2024 से 10 मार्च 2024 तक उपलब्ध होंगे। नोडल अधिकारी ये आपके अमर उजाला में भी दिया हुआ था कि बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी इस बार फिर कराएगा संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा। आज जारी होगा पहला विज्ञापन 10 फरवरी से शुरू होंगे आवेदन। झांसी बुंदेलखंड विश्वविद्यालय को एक बार फिर संयुक्त प्रवेश परीक्षा बीएड की कराने का मौका मिला है। शासन ने विश्वविद्यालय को बीएड प्रवेश परीक्षा कराने के लिए निर्देश दिया है। परीक्षा को लेकर के आज विज्ञापन जारी होगा, जबकि 10 फरवरी से आवेदन शुरू होंगे। वही 20 से 25 अप्रैल के बीच परीक्षा होगी। आपको हम बता दें कि अभी जब वीडियो स्टार्ट हो रहा था, उससे पहले हमने आपको बताया कि इस वीडियो में हम लोग सारी जानकारी देंगे। तो आपका जो एग्ज़ाम होगा वह 20 से 25 अप्रैल के मध्य होगा। शासन के निर्देशानुसार मिलने के बाद विश्वविद्यालय ने तैयारियाँ शुरू कर दी है। प्रदेश के बीएड कॉलेजों में प्रवेश के लिए पिछले साल शासन ने बुंदेलखंड विश्वविद्यालय को संयुक्त प्रवेश परीक्षा कराने के लिए दिशा निर्देश जारी किया था। बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी ने तय समय से समय में परीक्षा कराने के साथ ही परिणाम जारी किया और काउंसलिंग कराई। इस बार फिर शासन ने बुंदेलखंड विश्वविद्यालय को संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा कराने के निर्देश निर्देश दिए हैं। इसे लेकर विशेष सचिव कल्लू प्रसाद द्विवेदी ने पत्र जारी किया है। उन्होंने परीक्षा की समय सारणी भी जारी की है। समय सारणी के मुताबिक परीक्षा को लेकर के एक फरवरी को विज्ञापन जारी किया जाएगा। वही 10 फरवरी से 10 मार्च तक ऑनलाइन आवेदन होंगे। 20 से 25 अप्रैल के बीच प्रवेश परीक्षा आयोजित की जाएगी। परीक्षा का परिणाम 25 से 30 मई तक बुंदेलखंड विश्वविद्यालय को जारी करना होगा। एक से 25 जून तक काउंसलिंग चलेगी। अभी हम आपको बता दें कि इस वीडियो स्टार्ट होने से पहले हमने आपको बताया कि इस वीडियो में सारी जानकारी मिलेगी, जैसे कि कब काउंसलिंग होगा, कब इसका एग्ज़ाम होगा, कब फॉर्म भरे जाएँगे, इसका लास्ट डेट कब होगा। सेम उसी प्रकार से 25 जून, 1 जून से लेकर के 25 जून तक काउंसलिंग चलेगी। काउंसलिंग पूरी होने के बाद 1 जुलाई से शैक्षणिक सत्र शुरू कर दिया जाएगा। कुल सचिव विनय कुमार सिंह ने बताया कि परीक्षा को लेकर के तैयारी शुरू कर दी गई है। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय ने पिछले साल संयुक्त प्रवेश परीक्षा कराई थी। इसके बाद भी बीएड में 1.20 लाख सीटें खाली रह गई थी। प्रदेश के बीएड कॉलेज में कुल 2.55 लाख सीट है। इसमें प्रवेश को लेकर के कई राउंड की काउंसलिंग के बाद 1.3 लाख सीट पर ही विद्यार्थियों ने प्रवेश लिया था, जबकि लगभग 1.20 लाख सीटें, सीटों पर प्रवेश नहीं हो सका था। इस बार सीटें भरने की उम्मीद है। धन्यवाद।
आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए अपने भाई बहन को, जो इस बार बीए थर्ड ईयर में है, बीकॉम थर्ड ईयर में है और बीएससी थर्ड ईयर में है या फाइनल कर चुके हैं, वे सभी छात्र छात्राएँ जो लोग बीएड करते हैं या बीएड करना चाहते हैं और भविष्य में एक अच्छा टीचर बनना चाहते हैं, वे लोग हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक सपोर्ट करें और अपने छोटे भाई को आप लोग अधिक से अधिक सपोर्ट करें। धन्यवाद।